राम राम। ज्योतिष सीखें की सातवीं कक्षा में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम केंद्र भाव समझेंगे कि ज्योतिष में केंद्र भाव किनको कहा जाता है और ये केंद्र भाव होते कौन-कौन से हैं, ये समझते हैं। भाव नंबर एक को केंद्र कहा जाता है, केंद्र भाव। जब भी ज्योतिष की बात करते हुए आपसे कोई बोलेगा ना कि केंद्र का मालिक होकर ये ग्रह यहां पर बैठा हुआ है और केंद्र का मालिक पीड़ित है या केंद्र में जो ग्रह बैठा है, ऐसी बातें कई बार देखने को मिलती हैं। चौथा भाव, ये भी केंद्र भाव है, ठीक है ना, सेंटर। सातवां भाव, इसको भी केंद्र भाव कहते हैं, ठीक है जी। और दसवां भाव, काल पुरुष की कुंडली के अनुसार बता रहा हूं आपको, इसको भी केंद्र भाव कहते हैं। तो हर जन्म पत्रिका में ये चार भाव केंद्र ही रहेंगे, इनका नाम यही रहेगा, राशि चाहे बदल जाए, ठीक है। तो केंद्र भाव, इसको हम समझने के लिए ऐसे समझ सकते हैं कि किसी भी मनुष्य के मनुष्य के इर्द गिर्द क्या चीजें हैं। मतलब मान लीजिए मेरा जन्म हो गया है ना, तो मेरे लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या है। सबसे पहले केंद्र भाव एक की बात कर लें तो ये मेरा खुद का है, ठीक है ना। तो मैं खुद अपना केंद्र तो रहूँगा ही, यानी कि मैं खुद एक तरह से केंद्र हूँ अपने लिए। और मेरे मतलब इर्द गिर्द क्या चीज़ें ज़्यादा घूमेंगी, ये क्या है, माता, माता का भाव है, मकान है, सुख सुविधाएं हैं, तो ये मेरे केंद्र बिंदु में आ गई ना, मुझे ये चाहिए। हर व्यक्ति का एक, एक कहीं ना कहीं उसका घुमाव होता है, एक चीज़ के इर्द गिर्द उसने घूमना होता है, तो ये इसके पीछे व्यक्ति घूमेगा, ठीक है ना। सप्तम भाव, तो ये भी केंद्र है, है ना, तो केंद्र के इर्द गिर्द व्यक्ति घूमेगा, ठीक है ना। और डेली इनकम भी यहाँ से हम देख रहे हैं, शारीरिक सुख भी यहाँ से देख रहे हैं, तो सप्तम भाव जीवन साथी का भी है, तो उसके इर्द गिर्द व्यक्ति घूमेगा। पिता, पिता यहाँ से आ गए, व्यक्ति का नाम शोहरत यहाँ से आ गई, और यहाँ से भी नाम शोहरत आ गई। तो ये इसीलिए केंद्र भाव इनको कहा जाता है कि इनको केंद्र मानकर ही व्यक्ति अपने जीवन को यापन करता है, इसके इर्द गिर्द ही अपना जीवन काटता है, तो इसलिए भी इसको केंद्र भाव कहा जाता है। और वैसे भी जन्म कुंडली को देखा जाए ना तो ये केंद्र में पड़ रहे हैं, तो लॉजिकली जो कल्पना की गई है क्षितिज की, तो इस तरह से की गई है कि ये केंद्र भाव बन जाते हैं कि व्यक्ति का जीवन इसके इर्द गिर्द ही घूमता है। केंद्र के स्वामी का बहुत ज़्यादा महत्व है, ठीक है ना। तो यहाँ पर लगन के स्वामी का महत्व है, चौथे भाव के स्वामी का भी बहुत ज़्यादा महत्व है। केंद्र और त्रिकोण की कहीं किसी व्यक्ति की जन्म पत्रिका में अगर युति हो जाती है ना, एक तरह से वो राजयोग माना जाता है। तो चौथा भाव है ना, इसका भी बहुत महत्व है इसके स्वामी का। सप्तम भाव, हालांकि ये थोड़ा सा मारक प्रभाव रखता है, लेकिन फिर भी इसके इर्द गिर्द व्यक्ति की जिंदगी घूमती है। और दशम भाव तो वैसे ही राजयोग कारक होता है अगर ये भाव बली हो। तो केंद्र का ये महत्व है। अब हम समझते हैं त्रिकोण भाव कौन से हैं और त्रिकोण भाव के बारे में जानते हैं। त्रिकोण भाव, त्रिकोण, इसको इस तरह से भी ज्योतिष में संबोधित किया जाता है, ब्रह्मा, विष्णु, महेश, ठीक है ना। तो ब्रह्मा, विष्णु, महेश के नाम से भी ये भावों का संबोधन करते हैं विद्वान। वैसे इनको त्रिकोण भाव बोला जाता है। तो त्रिकोण भाव कौन सा होता है? भाव नंबर एक, भाव नंबर पांच, भाव नंबर नौ। तो ये भाव भी जो केंद्र के हैं ये भी शुभकारी हैं। उसके बाद इन भावों का नंबर आ जाता है, ये भाव भी शुभकारी है। राजयोग होने में ये भाव आपस में, यानी कि केंद्र भाव एक, चार, सात, दस और त्रिकोण। अब देखिए ये जो लगन भाव है ना, इसको केंद्र का भी दर्जा मिला हुआ, त्रिकोण का भी, दोनों दर्जे मिले हैं, ठीक है ना। तो यहां पर यह भाव जो है ना, तो इनका बहुत ज्यादा महत्व है, केंद्र का और त्रिकोण का, ठीक है ना। तो यहां पर क्या होता है कि त्रिकोण का स्वामी है ना, मान लीजिए त्रिकोण का स्वामी युति कर जाता है आ, केंद्र के स्वामी के साथ और अच्छे भाव में प्लेस्ड हो जाता है, तो व्यक्ति का भाग्य जन्म से ही खुला हुआ उसे मिलता है और उस पर बस पाप प्रभाव नहीं होना चाहिए किसी ग्रह का। ये एडवांस बातें हैं, लेकिन अभी आप समझें, इसको अच्छे से समझ के चले। बाद में मैं जोड़नी सारी बातें आपको सिखा दूंगा कि किस तरह से हमने फलादेश देना है। अभी हमने ये समझना है कि एक, दो, तीन, चार, ये है केंद्र, ये और ये, ये दोनों है त्रिकोण, ठीक है ना। तो त्रिकोण आप देखिए ना, तो एक तरह से क्या बना ये पिरामिड, ठीक है ना, पिरामिड। पिरामिड आपने मिस्र में भी देखे हैं, पिरामिड आपने मिस्र में भी देखे हैं, पिरामिड हमारे मंदिरों के ऊपर भी आपने देखे हैं। तो ये गहरे रहस्य की बातें हैं, आपके आगे सारी खोलूंगा, धीरे धीरे करके खोलूंगा कि ये व्यक्ति के जीवन में कैसे प्रभाव डालते हैं पिरामिड बनके, एक त्रिकोण बनके, कि व्यक्ति का जीवन ही बदल जाता है। तो हमें ये समझना है, इस चीज़ को अच्छे तरह से समझते हुए आगे चलना है। लेकिन अभी तक बस ये समझना है कि ये त्रिकोण है, ठीक है ना, और यह है एक दो तीन चार केंद्र है, ठीक है ना। तो ये बात समझिएगा, यहां पर राशि कोई भी हो सकती है। तो त्रिकोण भाव आप जान गए। देखिए पनफर भाव ये है, भाव नंबर दो, भाव नंबर पांच, भाव नंबर आठ, भाव नंबर ग्यारह। इनको ज्योतिष में पनफर भाव कहा जाता है। पनफर, इनका संबंध ज्यादातर धन से आता है, ठीक है ना। ये देखिए दूसरा भाव कहीं ना कहीं धन को दर्शाता है, मतलब धन भाव है ये, ठीक है। पंचम भाव ये संतान धन को दर्शाता है, जो व्यक्ति की संतान है वो भी एक तरह का धन ही है ना, तो वो संतान धन को दर्शाता है। अष्टम भाव आपकी पैतृक संपत्ति को दर्शाता है, आपके ससुराल के धन को दर्शाता है। तो ये भाव भी सीधा सीधा धन से जुड़ जाता है। वैसे ये भाव जो है ना, ये माता के धन को भी दर्शाता है, माता के पास कितना धन होगा। और इसके बाद ग्यारहवां भाव ये भी धन को दर्शाता है, यानी कि आपका लाभ भाव है। आप जब कामकाज करेंगे तो इनकम हाउस है ये लाभ भाव। और पिता का धन भाव है, यानी कि पिता के पास कितना धन होगा। तो पनफर भाव मोटे तौर पर धन के साथ संबंध खाता है, ये हम समझ चुके हैं पनफर के बारे में। अब आगे चलते हैं। ओपोकिलम भाव तीन छः नौ बारह, ये जो भाव है ना, ये अपने आप में एक तरह से डबल पावर के होते हैं। मतलब होने को बहुत अच्छे हो सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन बुरा होने पे आए तो बहुत बुरे भी हो सकते हैं। यहां पर आपको नजर आया होगा नवम भाव तो त्रिकोण में था, अब ये अपोकिलम में कहां आ गया। तो ये आगे सारी बातें सॉल्व होंगी। जैसे एक व्यक्ति के पास उसको अधिकार मिल जाता है ना, कई बार कोई व्यक्ति कई व्यापार कर रहा होता है, कई जगह से उसे इनकम आ रही होती है। इसी तरह से कई भाव ऐसे होते हैं जिनको पावर मिल जाती है हर तरह की, मतलब त्रिकोण की भी मिल गई, ओपोकिलम की भी मिल गई। तो ये चीज है, जैसे इस भाव को पनफर भाव की पावर मिल गई थी। तो ये बातें आप समझ जाएंगे। बस ये याद रखें, ये भाव जो है ना अपोकिलम, इनमें डबल पावर है, अच्छाई और बुराई दोनों है। किस तरह से है आगे जाके हम समझेंगे, फायदा भी दे सकते हैं, नुकसान भी करवा सकते हैं।
उपचाय भाव, तीन नंबर भाव, छह नंबर भाव, दस नंबर भाव, ग्यारह नंबर भाव, इनको उपचाय भाव कहते हैं। तो इनका क्या-क्या महत्व है ये भी आप अगले जो फलादेश के वीडियोस आएंगे ना उनमें विस्तार से बताऊंगा। ये परिचय है, मतलब आपको मालूम हो कि किस भाव को हम किस किस नाम से संबोधित करते हैं। कल मैं आपको बोलूं कि उपचाय भाव का स्वामी त्रिकोण के स्वामी के साथ युति करके अष्टम भाव में बैठा है, तो अब इसका यह यह फल होगा, और आपको मालूम ही ना पड़े कि उपचाया भाव कौन है। तो यहाँ पर उपचाया भाव भी है, यहाँ पर उपोकिलम भाव भी है। तीसरे भाव को यहाँ पर देखो फिर डबल पावर मिल गई, छठे भाव को फिर यहाँ पर डबल पावर मिल गई, ठीक है ना। तो आगे चलते हैं अब। त्रिक भाव सबसे ज्यादा मुसीबत वाले भाव, यानी कि त्रिक भाव कौन से हैं? छठा भाव, अष्टम भाव, बारहवां भाव, यानी कि यह भाव वह भाव हैं, यह आपको रोग देता है, कर्जा देता है, बीमारी देता है छोटी मोटी, और शत्रुता देता है, ठीक है। तो यहां पर क्या है कि यह त्रिक भाव मतलब मुसीबत देने वाले भाव, यह भाव आपके जीवन में संघर्ष बढ़ाता है, रुकावटें देता है, मौत का कारण बनता है, ठीक है ना। और यह भाव जीवन में ऐसी उलझने पैदा करता है कि व्यक्ति उलझा ही रह जाता है। और यह भाव जेल का है, अस्पताल का है, और आपको अलगाव यानी कि किसी भी चीज से तोड़ने का ये भाव है। तो ये भाव जो है ना, ये त्रिक भाव कहे जाते हैं, मुसीबत वाले भाव। मैंने आपको बारह भावों से क्या-क्या मिलता है उसका एक लिखाया होगा पूरा, उसको पढ़ें, उसमें आप देखें कि इन इन भावों से क्या मुसीबतें आपकी तरफ आती हैं, तो आप समझ जाएंगे कि इन भावों का क्या महत्व है। देखो, अगर कोई भाव अच्छा फल दे रहा है तो बुरा भी देता है, और अगर बुरा दे रहा है तो अच्छा भी देता है। यहाँ पर ज़रूरी नहीं है सब कुछ बुरा ही मिले। यहाँ पर माता का छोटा भाई भी आता है यानी कि मामा, और यहाँ पर स्त्री का कुटुंब परिवार ससुराल भी आता है, ठीक है ना। तो ये चीज़ है, यहाँ से आप अपनी संतान का सुख भी देखते हैं, तो ये भी चीज़ है, ठीक है ना। तो ये भाव जो है यहाँ से पिता के छोटे भाई यानी कि आपके चाचा का भी बन जाता है। तो ये चीज़ें थोड़ी एडवांस है, लेकिन ये सिर्फ मैंने आपको झलक दी है कि कोई भाव अच्छा और कोई भाव बुरा, लेकिन एक जैसा स्वभाव हर समय उसमें नहीं रहता, समय के अनुसार तब्दीली हो जाती है। वहां से क्या फल निकालना है वह जो यजमान आपके सामने आता है उसकी हालात के अनुसार निर्णय किया जाता है पत्रिका से देखकर कि हमें इस भाव का उपयोग कैसे करना है। और साधारण तौर पर इन्हें त्रिक भाव कहा जाता है। जैसे केंद्र और त्रिकोण शुभ हैं, ये अशुभ माने जाते हैं। मारक भाव, मारक भाव दूसरा और सातवां होता है। अब दूसरा भाव मारक क्यों कहा जाता है इसे समझें। दूसरा भाव हमारा मुंह है, मुंह, ठीक है ना, तो खान पान यहीं से होता है। अगर उल्टी सीधी कोई चीज खाई गई है ना तो आपको मुसीबत आएगी। उल्टा सीधा शब्द किसी को बोल दिया, कई बार मरने मराने पर हालात आ जाते हैं। कुटुंब यानी कि आपका परिवार, दुनिया भर के झगड़े जो होते हैं किसी पारिवारिक व्यक्ति के, कहीं ना कहीं ये वजह तो इसके पीछे एक रहती है ना, कुटुंब, इसके कारण भी जमीनों जायदादों के झगड़े हो जाते हैं। सप्तम भाव आपकी धर्म पत्नी का या आपके जीवन साथी का, आपके पतिदेव का, इनके पीछे कई झगड़े हो जाते हैं, जर जोरू और जमीन, ठीक है ना। और ये भाव काम वासना को भी दर्शाता है। तो यहाँ पर क्या होता है कि व्यक्ति कामुकता में खोकर अपनी शक्ति को क्षीण कर देता है, बलहीन हो जाता है। तो शरीर का जो है ना, एक दुर्बलता का शिकार हो जाना, मतलब आप में वो शक्ति ही कम हो जाना जो रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है और हर बीमारी से लड़ने की शक्ति देती है, ये भाव उस शक्ति को कमज़ोर कर देता है कहीं ना कहीं। तो तपस्वी लोग, ब्रह्मचारी लोग इसीलिए हष्ट पुष्ट और ताकतवर होते हैं, क्योंकि उन्होंने इस भाव का उपयोग ही नहीं किया होता। काम वासना के कारण व्यक्ति की शक्ति खत्म हो जाती है और उसको मारक यानी कि मारने में सहायक बन जाता है ये भाव। इसके बाद इस भाव को भी कुछ ना कुछ विद्वान मारक भाव का दर्जा देते हैं और अष्टम को भी देते हैं, लेकिन स्पष्ट रूप में नहीं बोलते, ठीक है ना। इन दोनों भावों को भी देते हैं, लेकिन शास्त्रों में बात करें तो इनको लिखा है। ये इसलिए है क्योंकि यहां पर हमारा मुर्दा शरीर जलाया जाएगा अष्टम भाव में, ठीक है ना। मारक यहां पर मौत की वजह तैयार होगी व्यक्ति की। और ये जो भाव है ना, ये हमारी जीवन यात्रा को समाप्त कर देगा, हमारी हानि, हमारी समाप्ति, अलगाव इस दुनिया से। तो ये मारक भाव को आप समझ गए होंगे। तो ये जो भाव है ना, मैंने आपको बताए, इसमें केंद्र है, त्रिकोण है, <clears throat> पहले धर्म अर्थ काम मोक्ष बताया था, पनफर बताया, उपकिलम बताया, उपचय बताया, ठीक है ना, त्रिक भाव बताए और मारक भाव बताया आपको। और इसमें आयु भाव भी एक आप समझ लीजिए। तीसरा भाव मैं यहां पर लिख देता हूं, आयु भाव, ठीक है ना।
तीसरा और अष्टम भाव, ठीक है ना, ये आयु भाव भी दर्शाते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आयु की गणना भी की जाती है। तो इतने भावों का आज आपको विवरण मिल गया। बारह लगन है, बारह लगन में हर एक ग्रह की भूमिका अलग है। कौन सा ग्रह योग कारक है, कौन सा ग्रह आकारक है, कौन सा ग्रह बाधक है, यानी कि बाधा पैदा करने वाला, ये हम अगले वीडियो में जानेंगे। तब तक के लिए आप इन सभी चीज़ों को नोट करके रखें, पिछले वीडियो देखते हुए आएँ ताकि आपके ज्ञान में वृद्धि होती रहे। तो इस वीडियो में दी गई जानकारी ज्योतिष सीखें एक श्रृंखला जो चल रही है उसके अंतर्गत थी, और इस वीडियो का लाभ आपको माता रानी की कृपा से होगा। जय माता दी।